इस वक्त हम मौजूद हैं बड़ौत विधानसभा में और चुनावी भागदौड़ के बाद आज प्रत्याशी क्या कुछ कर रहे हैं, क्या अपने परिवार को समय दे रहे हैं या फिर आज भी किसी असमंजस में हैं, ये जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भाजपा से प्रत्याशी कृष्ण पाल मलिक जी। और अभी इनसे जानते हैं कि आज की इनकी क्या तैयारियाँ हैं, जैसे कल शाम तक काफ़ी भाग दौड़ रही हैं। विधायक जी, स्वागत है आपका।
सबसे पहले तो आप के माध्यम से मैं सम्मानित मतदाताओं को, सम्मानित जनों को का आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के की कदर करते हुए, आदरणीय योगी जी के काम की कदर करते हुए, भाईचारा बढ़ाते हुए एक अच्छा मतदान जो पहले से भी ज़्यादा लगभग छियासठ परसेंट मतदान हमारे पक्ष में करने का निर्णय लिया।
अच्छा, चुनाव शांतिपूर्ण रहा है, इसका श्रेय किसको देना चाहेंगे विधायक?
इसका ये तो आदरणीय योगी जी ने जो कानून व्यवस्था दी, अच्छा माहौल दिया, सारा का सारा श्रेय मैं योगी जी को यानी भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश सरकार को देना चाहूँगा।
अच्छा, जैसे चुनाव तो कल हो ही गया, किस्मत का फैसला फैसला तो 10 मार्च को होगा, लेकिन क्या किसी प्रकार की कोई असमंजस है?
नहीं नहीं, कोई असमंजस नहीं है, पहले से अधिक वोटों से हम जीतने वाले हैं।
अच्छा, आज किस तरह से समय बिताएँगे, परिवार के साथ रहेंगे या कहीं दूसरी जगह जाएँगे फिर?
अभी मैं आप देख रहे होंगे, मैं परिवार के पूरे परिवार के साथ बैठा हूँ। अब सीधे सीधा जाऊँगा अपने ऑफिस वाल ऑफिस यानी कार्यालय, वहाँ सभी अपने मतदाताओं से और अपने कार्यकर्ताओं से और संबंधित जो बूथ पे रहे थे उनका आभार व्यक्त करूँगा।
अच्छा, विधायक जी, काफ़ी लंबा समय रहा, भाग दौड़ रही, दो महीने तक की बड़ी थकान है, तो क्या परिवार को भी समय कम दे पाए और मिलने वालों को भी कम समय दे पाए? क्या किसी तरह की शिकायत है भाई परिवार की, भाई आज जैसे काफ़ी लंबे समय के बाद आज रिलीफ मिल रही है, परिवार का कुछ?
जब मतदान का परिणाम आया, पता चला अगर बीजेपी के उत्साहित मतदाताओं ने, उत्साहित कार्यकर्ताओं ने इतना बढ़िया माहौल दिया तो थकान सारी की सारी उतर गई और थकान नाम की चीज़ भी नहीं रही। आज ऐसा कुछ नहीं लग रहा है। और रही परिवार वाले, परिवार वाले तो इस बात के लिए आभारी हैं कि उन्होंने मतदान के माध्यम से हम सब की पूरे परिवार की मदद करने का काम किया।
अच्छा विधायक जी, आज की योजना है, पार्टी ने कोई जिम्मेदारी सौंपी है कहीं बाहर जाने के लिए या फिर आज क्षेत्र में रहेंगे?
कल सूचना आ गई थी, मुझे चांदपुर विधानसभा में जाना है।
तो अब वहाँ पे जाके पार्टी की प्रचार प्रसार, उनकी नीतियों के बारे में जाने।
प्रचार प्रसार करूँगा और जिस तरह से अपना चुनाव लड़ा इसी तरह से भारतीय जनता पार्टी के बाकी उम्मीदवारों का भी चुनाव लड़वाने का काम करूँगा।
अच्छा, हमारे चैनल के माध्यम से क्या धन्यवाद देना चाहेंगे मतदाताओं को?
सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने विशेष दिलचस्पी लेकर और इस पिछले कार्यकाल और शासन का की कदर करते हुए जो उन्होंने मतदान करने का निर्णय लिया और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को पसंद किया, इसके लिए बार बार आपके माध्यम से आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ।
तो शुक्रिया विधायक जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये हमारे साथ थे विधायक कृष्णपाल मलिक जी। चुनाव समाप्त हो चुका है, लेकिन इनकी जिम्मेदारी अभी भी बाकी है। अभी परिवार के साथ समय बिता रहे हैं, लेकिन कुछ देर बाद ये यहाँ से चांदपुर के लिए निकलेंगे। इनका कहना है कि जितनी जिम्मेदारी से, जितने उत्साह से इन्होंने अपना चुनाव लड़ा है, इसी उत्साह के साथ और इसी जिम्मेदारी के साथ वहाँ पर भी चुनाव लड़ाने जा रहे हैं।